तो बिल्कुल पश्चिम बंगाल में राजनीति चरम पर है और ममता दीदी की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं। उनके एक एक सिपहसालार एक एक करके छोड़ते चले जा रहे हैं। कोई भ्रष्टाचार का आरोप लगा रहा है तो कोई कह रहा है कि ममता दीदी तानाशाही करती हैं।
और जैसे amit shah की रैली हुई है पश्चिम बंगाल में, उसके बाद से भगदड़ मची हुई है TMC के भीतर। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी दौरा होना है। कयास इसी बात के लगाए जा रहे हैं कि अगर इस तरीके की स्थिति रहती है तो amit shah ने जो कुछ कहा था क्या वो सही होता रमन नजर आएगा? क्या एकला रह जाएंगे mamata banerjee TMC में चुनाव के ठीक पहले?
बिल्कुल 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 अभिषेक, कहा जा रहा है कि सिर्फ तीन या चार ही लोग उनके साथ बचेंगे। जिस तरह से बयान उनकी पार्टी के भी आ रहे थे, एक उनके भतीजे, एक पीके और एक ममता दीदी, तो इस तरह के बयान भी आ रहे हैं और लगातार उनके लिए मुश्किल हो रहा है पार्टी को संभालना, क्योंकि बहुत सारे ऐसे नेता हैं।
बिल्कुल। और baishali dalmiya जी भी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, क्योंकि इस लिस्ट में माना ही जा रहा है कि अगला नाम उनका ही जुड़ने वाला है। वैशाली जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है ZEE Hindustan में। मैं आपसे एक चीज समझना चाहूंगा, आप लगातार कहती रही हैं कि TMC के भीतर परेशानियां बढ़ रही हैं, जो लोग काम करना चाहते हैं उनके लिए, कौन सी ये परेशानियां हैं?
तो बिल्कुल बिल्कुल, और ये baishali dalmiya हमारे साथ जुड़ने वाली हैं और वैशाली दिसंबर के महीने में जो गवर्नर हैं उनसे भी मिली थी। इसके अलावा हावड़ा के जो बाली विधानसभा क्षेत्र है वहां से विधायक हैं और TMC में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि हो सकता है वो भी पार्टी परिवर्तन कर लें, क्योंकि
और laxmi ratan shukla ने जैसे ही छोड़ा, जो इनके बा, बाजू वाले विधानसभा सीट से थे, उसके बाद ये और मुखर हो गई।
बिल्कुल
उन्होंने कहा कि कुछ लोग हैं जो पार्टी को दीमक की तरह खोखला करते जा रहे हैं, और यही वजह है कि अब कयास और जोर पकड़ने लगे हैं, क्योंकि पिछली बार देखिए कि जब amit shah पहुंचे थे तो वहां पर मंच में कई ऐसे TMC के कद्दावर नेता नजर आए थे जिनके साथ समर्थकों का रेला था।
और बिल्कुल अक्षय, और उस वक्त तो यही माना जा रहा था कि हो सकता है कि जो amit shah की रैली है उसी मंच में baishali dalmiya भी हमारे baishali dalmiya भी भारतीय जनता पार्टी से शामिल हो जाएं। वैशाली जी, स्वागत है आपका ZEE Hindustan में। वैशाली जी
नमस्ते।
जी, पहला पहला सवाल तो मैं आपसे यही पूछना चाहूंगा कि कुछ वीडियो बने, कुछ पोस्टर लगे आपके विधानसभा में और कहा गया कि baishali dalmiya बाहरी हैं।
हाँ बोलिए। हाँ बोलिए। हाँ, वो तो लगवाए थे, अ, कुछ एक्स काउंसिलर्स ने उन, वो लगवाया कि मैं बाहरी हूँ। देखिए, ये तो मैं डिसाइड नहीं कर पाऊंगी कि मैं कहाँ से खड़ी रहूँ, अ, खड़ी होंगी या कहाँ से मुझे टिकट दिया जाएगा। 2016 में honourable chief minister supremo she decided कि मैं कहाँ से, like I am going to contest. तो ये तो ऊपर से ठीक किया गया, तो ये मैं नहीं बता पाऊंगी, वो लोग ज़्यादा जानते होंगे, अ, जिन्होंने टिकट दिया उनसे, तो वो, वो लोग बता पाएंगे। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर के ऊपर क्वेश्चन वो लोग उठा रहे हैं, तो ये मैं नहीं बता पाऊंगी।
अच्छा, लेकिन एक चीज है, आप भले वहां के लोग कुछ काउंसलर पर आप आरोप लगा रही हैं, वो बाहरी बता रहे हैं, लेकिन TMC में तो आप भीतरी रही, और भीतरी रहने के बावजूद तीन सालों से आप कहती रही हैं कि पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है, तो क्या पार्टी फोरम में अब आप जैसे नेताओं की भी सुनवाई नहीं होती है?
हाँ। हाँ, मैंने बताया, देखिए, मैं तो बहुत दिन से बता रही हूँ कि देखिए ये लोग एक एक करके कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं, सिर्फ मेरे पीछे नहीं, बहुत पब्लिक के पीछे तो ज़्यादा करते हैं, पब्लिक के पीछे करते हैं। एचएमसी में जो फंड आने वाला है, जैसे कोई इलीगल कंस्ट्रक्शन में ये लोग इन्वॉल्व रहते हैं, एचएमसी में फंड वो लोग, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में वो लोग फंड रोक के वो लोग सैंक्शनिंग बॉडी हो जाते हैं। ये सब कुछ ना कुछ वो लोग करते ही जाते हैं, वो जिसमें जिसका विरोध मैं करती हूँ, तालाब को बंद करवा देते हैं, तालाब में बिल्डिंग उठा देते हैं, ये सब कुछ ना कुछ वो लोग करते हैं, जो लेके मैं तीन चार तीन साल से तो मैं बहुत ही ज्यादा बोल रही हूँ।
वो लोग कौन? नहीं वैशाली जी, वो लोग कौन है?
तो ये करते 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 अभी वो they are tired of me कि मैं उन लोग को ये सब जगह से ये सब मैं रोक रही हूँ। हाँ बोलिए, सॉरी।
वो लोग कौन है? वो लोग जिसका जिक्र आप बार बार कर रही हैं,
वो जो जो एक्स काउंसिलर्स, आपने जो क्वेश्चन पूछा कि एक्स काउंसिलर्स जो पार्टी में ही हैं, देखिए आप कभी देखेंगे नहीं कि विरोध, कोई विरोधी पार्टी, हाँ सीपीएम या कांग्रेस या बीजेपी, हाँ वो लोग बोल रहे हैं कि हाँ उनको परिसेवा नहीं मिल रहा है या मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, ये लोग कभी नहीं कर देखेंगे। विरोधी पार्टी कभी नहीं बोल रहे हैं, विरोधी पार्टी जानते हैं मैं क्या करती हूँ। ये जो पार्टी के अंदर जो कुछ एक्स काउंसिलर्स हैं उनका पद चला गया, they have become frustrated for last two more than two and you know two years more than that. तो उनके उसके बाद से ही उन लोग का रवैया चेंज, वो लोग ज़्यादा तोलाबाजी नहीं कर पा रहे हैं, उन लोग को इरिटेशन हो रहा है, मैं रोक रही हूँ सब जगह, ये सब करते करते उन लोग का
जी
तो इनके ऊपर किसी का हाथ
जी,
फ्रस्ट्रेशन लेवल बढ़ रहा है और वो लोग चेष्टा कर रहे हैं कि पब्लिक और गवर्नमेंट के बीच में आ जाए।
होगा ना वैशाली जी, किसी का सर पर हाथ हो तभी तो वो इतना कुछ कर सकते हैं।
हाँ बोलिए।
आपकी सुनवाई नहीं हो रही है, उनकी ताकत बढ़ाई जा रही है, तो कौन से ये लोग हैं पार्टी के भीतर?
किसी का किसी का किसी का हाँ मैं तो वही बोल रही हूँ, जो कोई तो कर रहा है ना, कोई सपोर्ट कर रहे हैं, कोई जिला स्तर से सपोर्ट मिल रहा है उनको, इसीलिए वो ये सब कर रहे हैं। देखिए जिला स्तर से सबके ही पीछे लगा जा रहा है। laxmi ratan shukla जी वो चुपचाप रहते थे, वो चुपचाप ही छोड़ दिए। हाँ वो कभी जैसे मैं बहुत ज़्यादा वोकल हूँ, मैं दो तीन साल से बोल रही हूँ, सबको रोक रही हूँ, कितना रकम का चेष्टा किया कि ये सब ना किया जाए, तो वो तो मैं थोड़ा ज़्यादा वोकल हूँ, वो ही इज़ लिटिल डोसाइल, वो ज़्यादा चिल्लाते नहीं है, बात नहीं करते हैं, he is a sportsman, वो खेल कूद करके एंड परफॉर्मेंस में आ,
party party सुप्रीमो से कभी बात की आपने वैशाली जी? ममता दीदी के पास आपने कभी अपनी शिकायत पहुंचाई?
हाँ रिसेंटली मैंने बताया, recently I I have told her, recently like few like I have told her,
तो कोई
नहीं तो उनका क्या रिएक्शन था? वो कोई एक्शन नहीं ले रही?
मैंने बताया कि देखिए अभी सर से पानी ऊपर जा रहा है, वो लोग कुछ ना कुछ कर रहे हैं, कुछ दिन बाद इलेक्शन है, कुछ दिन पहले मैं बताई हूँ, शायद एक्शन लिया जाएगा, I don't know, वो तो मैं नहीं बता पाऊंगी, लेकिन मेरा काम है बताना, तो मैंने बताया।
हम्म
तो ऐसा संगठन जो आपकी सुनी नहीं रहा है, तो ऐसा संगठन बदलने का भी कोई ख्याल दिल में आया क्या?
देखिए, मेर, मेरा सुन नहीं रहा है, ये एक बात हो गई। हाँ, मेरा नहीं सुनने से क्या होगा, मेरा नुकसान होगा कि मेरा क्या नुकसान होगा कि laxmi ratan shukla जी जैसे जैसे ये पार्टी से मुंह मोड़ लिए हैं, वैसे कोई कोई पार्टी से मुंह मोड़ सकता है, उतना ही होगा। लेकिन ये लोग हैं बैक बाइटर्स, ये लोग like they are like termites, ये लोग दीमक की तरह पार्टी को अंदर से अंदर अंदर ही अंदर से खोखला कर रहे हैं। मेरे पहले और एक जन थे ये पार्टी में जो विधायक, उनके पीछे इतना लगे कि वो और खर, वो भी हट गए पॉलिटिक्स से, वो भी पॉलिटिक्स से हट गए, वो बोल दिए कि नहीं मुझे नहीं खड़ा होना है बाली से। और इसके बाद laxmi ratan shukla जी जो मेरा नेबर हैं, वो भी, उनको भी इरिटेट किया जाता है। फिर इधर ऑनरेबल मिनिस्टर राजीव बनर्जी हैं, उनको भी इरिटेट करते हैं ये लोग, इस तरह का कुछ आदमी उनके इलाके में या जेला से, या जैसे रथिन चक्रवर्ती जी हैं, वो एक्स मेयर हैं, एक्स मेयर उनके भी इलाके में, या वो जब मेयर थे उनके अगेंस्ट में, अभी देखेंगे उनके दो दिन पहले भी उनके अगेंस्ट में दो चार आदमी ने बात बोला।
हम्म ये आप वो लिस्ट तो नहीं बता रही हैं जो धीरे धीरे पार्टी का साथ छोड़ने वाले हैं?
क्या बोलना जी?
ये उन लोगों की लिस्ट है क्या जो धीरे से आप पार्टी का हाथ छोड़कर दूसरी पार्टी में जाने वाले हैं?
सॉरी, हेलो,
समझ तो वही आ रहा है।
देखिए ये तो मैंने डिसाइड नहीं किया। अभी जो मुद्दा उठ रही है कि ये लोग कैसे किन किन को डिस्टर्ब करते हैं, पार्टी के अंदर क्या कला ये लोग सृष्टि कर रहे हैं, ये कौन है जो ये सब करके पार्टी का जो एक भावमूर्ति है उसको खराब कर रहे हैं, ये लोग कौन है?
एक एक चीज वैशाली जी, जाने के पहले मैं समझना चाह रहा हूं, देखिए आप लगातार आरोप लगा रही हैं कि दीमक की तरह कोई इसे खाली कर रहा है, इसे खोखला कर रहा है।
तो यही मैं बोल, अभी तो यही स्टेज है, तो यहाँ पे मैं हूँ और मेरा बहुत ज्यादा धैर्य है, तो मैं चेष्टा करती हूँ टिल the end. हाँ बोलिए।
आप उन लोगों का नाम तो ले रही हैं जो परेशान हो रहे हैं, जो परेशान कर रहे हैं उनका नाम लेने से परहेज क्यों? क्या डर है कोई?
हाँ मैं देखिए मैं क्यों उनको हाईलाइट करूं, मैं तो बोल रही हूँ तीन चार एक्स काउंसिलर्स, मैं तो पार्टी को बताऊंगी ना, मैं तो उनकी तरह नहीं हूँ कि मैं उनके किसी का किसी का नाम लेके मैं बाहर बोलूं।
जी।
और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं उनका उनका नाम लेके नेशनल टीवी में उनका उनको हाईलाइट क्यों करूं, वो कौन है, क्यों करूं? मुझे जहां बोलना है, उनका नाम जहां भेजना है मैंने भेज दिया और उनका फाइल भी मेरे पास सारा ही रेडी है।
वैशाली जी, वैशाली जी एक आखिरी सवाल आपसे, गवर्नर जगदीप धनखड़ से भी आप मिली और उसके बाद कयास लगने शुरू हो गए कि आप भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लेंगी, तो क्या ये कयास में सच्चाई है?
उन लोग के अगेंस्ट में पब्लिक का क्या आरोप है, एक नहीं बहुत सारा लेटर्स मेरे पास रेडी हैं, वो सारा कुछ है और मैं भेज भी चुकी हूँ, चिट्ठी भी बोल दे, दे चुकी हूँ। और मैं उन, उनका नाम आपके जैसा एक नेशनल चैनल, चैनल वेल नोन, तो उसमें लेके उनको तो मैं हाईलाइट कभी भी
हम्म हम्म।
जी
नहीं करूंगी, वो जितना भी मुझे बोले।
चलिए वैशाली जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने का और अपना दर्द साझा करने के लिए।
हाँ।